क्वेश्चन कह रहा है कि the mark price of a mustard oil is 25% more than its cost price. सरसों के तेल का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से 25% अधिक है। At what percentage less than the mark price should it be sold to have no profit and no loss. यदि इसे बिना किसी लाभ या हानि पर बेचा जाना है तो इसे अंकित मूल्य से कितने प्रतिशत कम पर बेचा जाना चाहिए? चार ऑप्शन है, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, अठारह परसेंट और बाईस परसेंट। ये भी cgl 2023 के pre में पूछा गया था, फर्स्ट डे के शिफ्ट में, ठीक है। तो आइए इसके लिए हम जानते हैं एकदम शॉर्ट तरीका, और ये शॉर्ट तरीका जो है वो ड्राइव किया गया आपका बेसिक जो भी तरीका है उसी से, ठीक है। बेसिक में कुछ स्टेप जो हम लिखते हैं उनका कोई यूज नहीं होता, उनको हटा देते हैं और जो मेन पॉइंट होता है हम उन्हें जब कंसीडर करते हैं तो उसी को shorttrick बोलते हैं, ठीक है। तो अभी जो मैं ट्रिक बताने वाला हूँ वो सेम अप्लाई होगा आपका जब कहा जाता है कि चीनी का दाम बढ़ गया है तो खपत कितना घटेगा, क्योंकि उस वो भी एक ऐसा ही केस होता है जहाँ पे आपको पैसे उतने ही खर्च करने होते हैं, नो प्रॉफिट नो लॉस का, ठीक है। तो दोनों में आपका सेम चीज अप्लाई होगा, ठीक है। हो सकता है प्राइस कभी बढ़ा दिया जाए, कभी घटा दिया जाए, ठीक है। तो उसके लिए सेम आप एक ही ट्रिक यूज करना कि जो भी मार्क आपका राइज या इंक्रीज या डिक्रीज परसेंट हुआ उसको ऊपर लिखना, ठीक है। इंक्रीज या डिक्रीज जो परसेंटेज है उसको ऊपर लिखना, अपॉन हंड्रेड प्लस लिखना इंक्रीज के साथ और माइनस लगाना डिक्रीज के साथ, ठीक है। और इंटू कर देना हंड्रेड, ठीक है, डिक्रीज के साथ माइनस का साइन होगा, इंटू हंड्रेड करना, तो जो भी आएगा जो भी परसेंटेज वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। आइए यहाँ अप्लाई करके देखते हैं कि कह रहा है कि 25% बढ़ गया, ठीक है, मोर है इंक्रीज है 25 अपॉन 100, इंक्रीज है तो प्लस 25 करेंगे इंटू 100, तो इसको सिंप्लीफाई करो तो ये क्या हो जाएगा 25 अपॉन 125 इंटू 100। जब इसको सिंप्लीफाई करोगे 25 से काटोगे तो ये क्या आ जाएगा वन बाई फाइव इंटू हंड्रेड बराबर कितना हो जाएगा 20%, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.